आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ गेहूँ के आटे का बहुत ही मज़ेदार और फटाफट से बनने वाले नाश्ते की रेसिपी। कोई मैदा नहीं, कोई सूजी नहीं, कोई बेसन नहीं, बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान सी रेसिपी है। साथ ही खाने में बहुत ही टेस्टी है और बाहर से बहुत ही क्रिस्पी है। तो मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन रेसिपी बनाने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज की वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए बनाते हैं गेहूँ के आटे का मज़ेदार नाश्ता। इसके लिए गैस चालू कर कर गैस पे एक कढ़ाई रखी है, इसके अंदर डाल देते हैं एक छोटी चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म होता है आधी चम्मच जीरा डालेंगे। दो हरी मिर्च ली है बिल्कुल बारीक कटी हुई, ये भी इसमें डाल देते हैं। और जीरा और हरी मिर्च को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, यानी हरी मिर्च का कलर हमें डार्क नहीं करना है। तो यहाँ पर देखिए हरी मिर्च थोड़ी सी फ्राई हो चुकी है लेकिन क्रंची भी है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं एक कप पानी। तो इसके मेज़रमेंट के लिए घर की कोई भी कटोरी या कप भी ले सकते हो। और अब हम यहाँ पर डाल देते हैं एक चम्मच नमक। एक बार इन सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर देते हैं। गैस का फ्लेम हाई कर देंगे ताकि पानी में बॉईल आ जाए। तो ये देखिए कुछ ही देर में पानी में बॉईल आ चुका है। तो अब हम यहाँ पर डाल देते हैं एक कच्चा आलू। आलू का मैंने छिलका निकाल लिया है और निकालने के बाद इसे ग्रेटर से ग्रेट कर लीजिए, यानी कद्दूकस कर लीजिए। और पानी में इसे रखिए ताकि ये काला नहीं हो और सारा पानी निचोड़ते हुए हम इसमें मिक्स कर देंगे। आलू में पानी नहीं रहना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिए। अच्छे से हाथों से पानी को निचोड़ दीजिए। अब हम यहाँ पर डाल देते हैं थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, क्योंकि इस पूरी रेसिपी में हम लाल मिर्च पाउडर का यूज़ नहीं करेंगे। तो इसे भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे और एक से डेढ़ मिनट के लिए इन्हें इसी तरह से पकने देते हैं ताकि जो आलू है ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। तो यहाँ पर देखिए एक डेढ़ मिनट के बाद हम डाल देते हैं एक कप गेहूं का आटा। तो बस जिस कप से हमने पानी लिया था ना, उसी कप से हमें यहाँ पर गेहूं का आटा लेना है। और बिल्कुल नॉर्मल गेहूं का आटा है जिसके हम सभी घर में चपाती बनाते हैं ना, बस वही मैंने लिया है। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिए आटा डालने के बाद और इसे लगातार चलाते हुए बढ़िया से मिक्स कीजिए। तो गैस का फ्लेम हाई नहीं करें, नहीं तो जो आटा है एकदम से चिपकने लगेगा और बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो बस इसी तरह से चलाते हुए यहाँ पर देखिए बढ़िया से मिक्स कर रही हूँ। तो तो बिल्कुल परफेक्ट नाप है, एक कप गेहूं के आटे के लिए एक कप पानी की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल डो जैसे बंधने लगा है। जब इस तरह से होने लगे तब गैस का फ्लेम बिल्कुल ऑफ कर दीजिए। और ऑफ करने के बाद हम इसे कवर कर देते हैं ताकि अपनी ही भाप में ये पक और पक जाए और थोड़ा सा ठंडा भी हो जाए। चलिए जब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक दूसरा मिक्सिंग बाउल लिया है, इसके अंदर डाल देते हैं आधा कप गेहूं का आटा। और इसी के साथ हम यहाँ पर डाल रहे हैं थोड़ा सा नमक, नमक स्वाद अनुसार ले लीजिए। और एक चम्मच हम यहाँ पर डाल रहे हैं चिली फ्लेक्स। और इसी के साथ एक चम्मच हम डाल देते हैं तिल। तो मैं यहाँ पर ब्राउन तिल का यूज़ कर रही हूँ, अगर वाइट हो तो वाइट भी ले सकते हो। और इसी के साथ हम यहाँ पर डाल देते हैं बारीक कट की हुई धनिया पत्ती।
तो फ्रेंड्स, आटे में ये सभी चीज़ें डालने से नाश्ता दिखने में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो अगर आप चाहो तो वैसे लाल मिर्च पाउडर का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे ना तो दिखने में बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो अब हम क्या करते हैं, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसकी स्लरी बना लेंगे। लेकिन पानी पहले कम कम ही डालें, एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालें, नहीं तो इसमें लम्स बनने लगेंगे। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं इसे बढ़िया से मिक्स करते जा रही हूँ, बढ़िया से फेंटेंगे इसे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है और बहुत ही फटाफट ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने इसकी कंसिस्टेंसी रखी है, यानी बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए इसे रख देते हैं अभी साइड में। तो अब हम यहाँ पर एक बड़ा बर्तन ले लेते हैं और इसके अंदर डालेंगे डो। तो डो अभी यहाँ पर पूरी तरह से ठंडा नहीं हुआ है, हल्का सा ये गर्म है। अगर ज़्यादा गर्म हो तो इसी बर्तन में आप इसे कुछ देर के लिए रहने दीजिए, यानी थोड़ा ठंडा हो जाए, हाथों से छूने लायक। इसके बाद इस तरह से मसलते हुए हम इसे चिकना कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ना, बिल्कुल बढ़िया से ये पका है, यानी बिल्कुल भी नीचे चिपक रही नहीं रहा है। तो बस इसी तरह से डो हमें यहाँ पर बनाना है। तो यहाँ पर बस कुछ देर के लिए इसे बढ़िया से मसल लीजिए ताकि चिकना हो जाए। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट है, यानी इस तरह से हमें इसका थोड़ा हार्ड डो चाहिए। चलिए अब हम क्या करते हैं, इस डो में से बड़े बड़े पेड़े बना लेते हैं। तो इतने डो में से मैं यहाँ पर दो पेड़े बनाकर तैयार कर रही हूँ। ये देखिए, क्योंकि हम यहाँ पर इसकी थोड़ी बड़ी और थोड़ी मोटी रोटी बनाकर तैयार करेंगे। चलिए अब बारी है इन्हें बेलने की। तो बेलने के लिए चकले पे आप चाहें तो तेल लगा सकते हो या फिर सूखा आटा लगाकर भी इसे बेल सकते हो। लेकिन ये जो आटा है ना बहुत ही बढ़िया से पका है, तो आप देख सकते हो नीचे बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। तो अब हम क्या करते हैं, इसकी एक थोड़ी सी बड़ी और थोड़ी मोटी रोटी बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने इसकी थोड़ी सी बड़ी और थोड़ी मोटी रोटी बनाकर तैयार कर ली है। इसकी थिकनेस आप देख सकते हो, मैंने इसे कितना मोटा रखा है। तो चलिए अब हम इसे शेप दे देते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक चाकू लिया है और चाकू से इस तरह से जो इसके किनारे हैं इसे अलग कर देते हैं। तो इसका जो शेप है वैसे आप अपने मनपसंद कोई भी दे सकते हो, जो भी शेप आपको पसंद हो उस शेप में आप इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर सकते हो। और अब मैं इसे बीच में से फिर से कट कर लेती हूँ और एक बार हम इसे फिर से इस तरह से काटेंगे, यानी इसे हमें थोड़ा सा लंबाई में कट करना है। बिल्कुल आपके ऊपर है, आप जैसा भी इसे शेप देना चाहो दे सकते हो। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने इसकी कटिंग कर ली है। आप देख सकते हो ना कितने बढ़िया से ये पीस निकल रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं चिपके हैं। तो बस जो बाकी बचा हुआ है वो भी हम यहाँ पर इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोनों लोई को मैंने इस तरह से बेल कर और कट कर लिया है। तो चलिए अब जो हमने स्लरी बना के रखी थी ना, तो बस एक एक इस तरह से पीस उठाते जाते हैं और इस स्लरी में डिप करेंगे। और अब हम यहाँ पर एक कांटे की सहायता से इसे इस तरह से उठा लेते हैं और गर्म तेल में हमें इसे बढ़िया से फ्राई करना है। तो तेल हमें यहाँ पर अच्छे से गर्म चाहिए। आपको वीडियो में बता रही हूँ कि जैसे ही हमने छोटा सा ड्रॉप डाला है फूल कर ऊपर आने लगा है, यानी ठंडे तेल में हमें इसे फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये ऑयली हो जाएंगे।
तो बस एक एक इसी तरह से आटे के घोल में डीप करते जाएंगे और गरम तेल में इन्हें फ्राई करते जाएंगे। गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है क्योंकि जो आटा है वो तो हमारा पहले से ही बढ़िया से पका हुआ है। बस ये जो हमने घोल डाला है ये बढ़िया से क्रिस्पी हो जाए, यानी बाहर से बढ़िया से क्रिस्पी लगने लगे, तब तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। और डालने के बाद कुछ देर आप इसे इसी तरह से छोड़ दीजिए। जब एक तरफ से लगे आपको कि थोड़े से फ्राई हो चुके हैं तो इसके बाद हम इसकी साइड चेंज करेंगे। आप देख सकते हो ना फ्रेंड्स कितने बढ़िया से फूलने लगे हैं। तो इसके लिए बाज़ार से आपको कुछ भी नहीं लाना होगा। आलू सभी के घरों में होता है और गेहूं का आटा भी हम सभी के पास होता है। तो बस इसी तरह से आटा और आलू से हम बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता यहाँ पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। और साथ ही बहुत ही कम मसालों का यूज़ कर कर हमने इस नाश्ते को बनाया है। तो अब आप देख सकते हो फ्रेंड्स कितने बढ़िया से क्रिस्पी से लग रहे हैं, बहुत ही सुंदर, बहुत ही स्वादिष्ट। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिए और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।